कि दोस्तों आज के जमाने में लैप्टॉप का बहुत अलगी में दो लो गया है जितने भी स्टुडेंट है ऑफिस वाले स्टुडेंट है बहुत लोग का मेल से अक्सर कहना है सुवल भाई हमको 30,000 के अंदर हमें ऐसा बजट रेंज में हमें लैप्टॉप सेजेस्ट करो ज स्टुडेंट में गेम्स को भी खिल रखते हैं मैंने आपका दोस्तों कोशन पर कर लिए इस वीडियो को लाकसा जरूर देखना और वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहले बार आयो अभी तक आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो चैनल लोगो सस्क्राइब भी कर लीजी नमस्कार दोस्तों मेरे नाम सुवल परिहार आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल सुवल परिहार MGT में लेके आया हूं बहुत ही कमाल की वीडियो चलिए दोस्तों आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों जो हमारा budget range में laptop आता है जो आता है HP के तरफ से HP 15S Ryzen 3 बात करेंगे सभी इसके features के वारे में वीडियो में आगे बढ़ते हुए सबसे पहले हम बात करते हैं इसके performance में और performance में सबसे पहले बात करते हैं इसके processor के वारे में तुसमें आपको AMD के तरफ से AMD Ryzen 3 Dual Core का आपको processor देखनों को मिलता है साथ में आपको DDR4 की 4GB RAM देखनों को मिलती है जिसको वाग maximum 16GB तक आप expand कर सकते हो साथ में आपको 1 TV की आपको HDD आपको देखनों को मिलती है डिस्प्ले के वारे में बात करूं तो उस लेप्टों में आपको 15.6 इंच का आपको Full HD Plus की आपको डिस्प्ले देखनों को मिलती है जिसकी मदद से आप अपने लेप्टों में 4K Ultra HD में आप वीडियो चला सकते हो साथ में आपको Windows 10 का आपको Operator System आपको देखनों को मिलता ह Graphic Processor के बारे में बात करूं तो उस लेप्टों में आपको AMD के तरह से AMD Radeon का आपको Graphic Processor देखनों को मिलता है जिसकी मदद से आप अपने लेप्टों में सिर्फ Medium Settings में आप गेम्स को भी खेल सकते हो Battery Backup के बारे में बात करूं तो उस लेप्टों में आपको 12 आवर का काफी अच्छा आपको Battery Backup आपको देखनों को मिलता है साथ में आपको 720P का आपको Web Camera देखनों को मिलता है जिसकी मदद से आप अपने लेप्टों में Online Classes भी या बटन कर सकते हो प्राइस को लेके बात करूं तो इस लेप्टों की प्राइस आपको 30,919 एस बज़ेट लेप्टों की प्राइस है दोसर प्राइस रेंज को देखते हुए ये लेप्टों आपको 30,000 के अंदर ही आपको देखनों को मिलता है जिसमें सबसे पहले इस laptop में आपको AMD की तरफ से थर्ड dual core का आपको processor देखनों को मिलता है 4GB की आपको RAM देखनों को मिलती है जिसको बाग maximum 8GB तक या 16GB तक या 12GB तक expand कर सकते हो अगर आपको और अच्छी performance चाहिए साथ में आपको 1TV की आपको HDD आपको देखनों को मिलती है और बेन बाद दोस्तो इस laptop में आपको toy lover का आपको battery backup आपको देखनों को मिलता है in short दोस्तो आपको 30,000 के अंदर ही काफी अच्छा आप कह भी सकते हो आपको powerful laptop देखनों को मिलता है जिसमें आप दोस्तो सारा काम कर सकते हो आप office का भी काम कर सकते हो मल्टी मीडियो भी चला सकते हो online classes भी टेंट कर सकते हो internet भी आप access कर सकते हो और medium settings में आप games को भी खिलतकते हो अगर दोस्तो इस laptop को आप purchase करना चाहते हो या इस laptop के बारे में आप और भी जानकारी लेना चाहते हो तो इस laptop की link में आपको discussion में दी दूँगा दोस्तो बस फिलाल वीडियो में तना ही देखने के लिए आपका धन्यवाद मोझे उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा दोस्तो बहुत तक आप जी मेरी वीडियो को like और share नहीं कराए तो like भी कर दीजिए share भी कर दीजिए और channel को subscribe करना मत भूलना क्योंकि मैं अपके लिए रोजाना डेली ऐसे ही यूनिक्स वीडियो लेके आता रहता हूँ दोस्तो बस फिलाल वीडियो में देखने के लिए आपका धन्यवाद जैहिंत और बंदे मात्रम